सुप्रीम कोर्ट ने uttarakhand के chardham project पर पर्यावरण संबंधी आपत्तियों को दरकिनार करते हुए वहाँ सड़कों को चौड़ा करने की अनुमति दे दी है। अब इस फैसले के बाद चार धाम हाईवे पर सड़कों की चौड़ाई मौजूदा 5.5 मीटर से बढ़ाकर 10 मीटर की जा सकेगी, जिससे भारत और चीन की सीमा तक सेना के वाहनों और हथियारों का पहुँचना आसान हो जाएगा। सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला देश की सुरक्षा और संप्रभुता को ध्यान में रखते हुए लिया है। सोचिए, भारत शायद दुनिया का अकेला ऐसा देश है जहाँ देश की सुरक्षा के लिए अगर सड़कें चौड़ी करनी हो तो रक्षा मंत्रालय और सेना को भी अदालत के चक्कर काटने पड़ते हैं, क्योंकि हमारे देश के जो एनजीओ हैं और पर्यावरणविद हैं वो सारे लोग सुप्रीम कोर्ट पहुँच गए और उन्होंने कहा कि uttarakhand में चार धाम रोड चौड़ी नहीं होनी चाहिए क्योंकि पेड़ों को नुकसान होगा। और सरकार को यह बताना पड़ा कि यहां हमें जो भारत और चीन सीमा है वहाँ पर हमें अपनी नई लेटेस्ट मिसाइल्स जो है तैनात करनी है, हमें वहाँ पर एस फोर हंड्रेड तैनात करना है और ये जो बड़ी बड़े हथियार हैं और मिसाइल हैं इन्हें वहाँ तक ले जाने के लिए हमें चौड़ी सड़क की आवश्यकता है, इसलिए हमें चौड़ी सड़क बनाने दी जाए। और सोचिए, तब जाकर सुप्रीम कोर्ट से इसकी इजाजत मिली है। ये इस देश का हाल है, क्योंकि हमारे देश में लोग लोकतंत्र का दुरुपयोग करने लगे हैं, अभिव्यक्ति की आज़ादी का दुरुपयोग करने लगे हैं और हमारे देश में जो ये चलन है कि कोई भी व्यक्ति सुप्रीम कोर्ट में जाकर, हाई कोर्ट में जाकर किसी के खिलाफ कुछ भी याचिका लगा सकता है लोकतंत्र के नाम पर, उसकी वजह से हमारे देश में बहुत बड़े-बड़े अहम फैसले अटक जाते हैं।
Presenting Zee News app available on Google Play and App Store. Download it now.